Hello, good morning class seventh. हम लोग पढ़ रहे थे बेटा आप लोगों का पार्ट चौदह, सदाचार का तावीज़। कल चौथे भाग पे हमने यहाँ तक पढ़ लिया था। राज्य के अखबारों में खबरें छपी, सदाचार के ताबीज़ की खोज, ताबीज़ बनाने का कारखाना खोला। राजा ने एक साधु को ताबीज़ बनाने के लिए कारखाना खोलने के लिए कहा और उसे पाँच करोड़ रुपए दिए। आज उसके आगे आज हम पांचवा भाग पढ़ेंगे। देखिए, लाखों ताबीज़ बन गए। सरकार के हुक्म से हर सरकारी कर्मचारी की भुजा पर एक एक ताबीज़ बाँध दिया गया। भ्रष्टाचार की समस्या का ऐसा सरल हल निकल आने से राजा प्रसन्न थे। अब राजा को बड़ी खुशी हुई कि जो सदाचार का ताबीज़ है उससे भ्रष्टाचार ख़त्म हो रहा है और बहुत आसान तरीका इस भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए निकल गया था। एक दिन राजा ने उत्सुकता जागी। एक दिन की बात है, राजा को उत्सुकता हुई जानने की, अंदर से इच्छा पैदा हुई। सोचा यदि कि ये ताबीज़ देखें कि ये ताबीज़ कैसे काम करता है। वे वेश बदल कर एक कार्यालय में पहुँचे। उस दिन दो तारीख थी। एक दिन पहले ही तनख्वाह मिली थी। राजा एक कर्मचारी के पास गए और कई काम बताकर उसे पाँच सौ रुपये का नोट देने लगे। एक दिन राजा ने के अंदर एक उत्सुकता जागी ये पता करने की कि मैं देखूँ तो ये ताबीज़ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उन्होंने वेश बदला, अपना रूप बदला और एक कर्मचारी के पास गए और उसे बहुत सारे काम बताए और उसको पाँच सौ रुपये का नोट देने लगे। और उस दिन थी तारीख दो, सबके अपनी तनख्वाह मिल चुकी थी। कर्मचारी ने उन्हें डांटा, भाग जाओ यहाँ से, रिश्वत लेना पाप है। जो काम करने वाला था उसने डांट दिया, उसने कहा तुम यहाँ से भाग जाओ, रिश्वत लेना पाप है। राजा बहुत प्रसन्न हुए। ताबीज़ ने कर्मचारी को ईमानदार बना दिया था। कुछ दिन बाद फिर वे वेश बदल के उसी कर्मचारी के पास गए। उस दिन तार इकतीस तारीख थी, महीने का आखिरी दिन। राजा ने फिर उसे पाँच सौ का नोट दिया, सॉरी दिखाया। इस बार कर्मचारी ने नोट लेकर जेब में रख लिया। जब राजा को पाँच सौ रुपये देने के बाद भी कर्मचारी ने काम नहीं किया तो राजा को बड़ी खुशी हुई। उसने बोला कि ताबीज़ अपना काम कर रहा है। अब राजा ने महीने के आखिरी दिन में तीस, इकतीस इकतीस तारीख में जाकर उसी कर्मचारी को फिर से काम बताया और फिर से पाँच सौ रुपये दिए। लेकिन उस दिन ऐसा नहीं हुआ, कर्मचारी ने उन्हें डांटा नहीं, बल्कि वो पैसे लेकर अपनी जेब में रख लिए। राजा ने उसका हाथ पकड़ लिया, बोला, मैं तुम्हारा राजा हूँ, क्या तुम आज सदाचार का ताबीज़ नहीं बाँध कर आए? जैसे ही कर्मचारी ने पैसा लिया, वैसे ही राजा ने उसका हाथ पकड़ा और उसको पूछा, मैं तुम्हारा राजा हूँ, क्या तुमने आज जो सदाचार का ताबीज़ बांधने के लिए तुम लोगों को कहा गया था वो तुमने नहीं बांधा है? बांधा है सरकार, ये देखिए। कर्मचारी बोलता है हाँ मैंने बांधा है आपका दिया हुआ ताबीज़, ये देख लीजिए। उसने आस्तीन चढ़ाकर ताबीज़ दिखा दिया। उसने राजा को ताबीज़ दिखा दिया। राजा असमंजस में पड़ गए, सोचने लगे, फिर ऐसा कैसे हो गया? अब राजा हैरान हो गया कि जब इसने सदाचार का ताबीज़ बांधा है तो आखिरकार ऐसा क्यों हुआ? उन्होंने ताबीज़ पर कान लगाकर सुना। ताबीज़ में से स्वर निकल रहे थे, अरे आज इकतीस इकतीस है, आज तो ले ले। राजा ने ताबीज़ की जांच करने के लिए ताबीज़ के ऊपर कान लगाया तो उसमें से स्वर मतलब आवाज़ आ रही थी, अरे आज तो इकतीस तारीख है, आज तो ले ले। ये पाठ लिखा है हरिशंकर परसाई जी ने। इसका कहानी से हमें ये पता चलता है कि व्यक्ति के पास जब उसकी ज़रूरत लायक का पैसा मौजूद होता है तो वो किसी भी लालच की तरफ बढ़ता नहीं है। लेकिन जब व्यक्ति को अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए उसके पास पैसे की कमी हो जाती है, तभी वो गलत रास्तों की तरफ जाता है। तो बच्चों, आज हमारे को आज इसका लेसन ख़त्म हो गया और ये हमारा यू थ्री का सिलेबस भी है। अब इंशाअल्लाह कल से हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तब तक आप लोग इसके शब्द करके रखेंगे। तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए। ओके बच्चों, खुदा हाफिज़।